दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री मोदी की गालियों के मुद्दे पर नितिन गडकरी का विपक्ष को जवाब, कहा छप्पन गालियां छप्पन भोग के समान। जी हां दोस्तों, 12 मई को राजधानी दिल्ली में होने वाले वोटिंग से पहले राजनेता रण में उतर गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी के रामलीला मैदान में संकल्प रैली को संबोधित करने के बाद आज नितिन गडकरी चुनाव प्रचार में एकजुट हुए हैं और उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि किसी भी देश का प्रधानमंत्री पार्टी का नहीं बल्कि पूरे देश का होता है। नितिन गडकरी ने कहा है कि 2014 के लोकसभा चुनाव के दौरान नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे और सत्ता में आने के बाद प्रधानमंत्री बने। नितिन गडकरी ने कहा है कि दुर्भाग्यवश प्रधानमंत्री के मान सम्मान की बजाय विपक्ष और खास तौर से कांग्रेस द्वारा की गई उस अभद्र टिप्पणियों की गई। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने प्रधानमंत्री मोदी पर गलती से नहीं बल्कि यह जानबूझ करके अभद्र टिप्पणी की है। कांग्रेस पर सीधा हमला बोलते हुए नितिन गडकरी ने कहा है कि छप्पन गालियां छप्पन भोग जैसा है। उन्होंने कहा है कि विपक्ष हताश है, निराश है, हार की तैयारी पहले से कर रही है। कांग्रेस ने परफॉर्मेंस और कार्य चुनाव का मुद्दा न बने, इसके लिए विपक्ष को दो बातों पर चुनाव लड़ रही है। उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पर हमला बोलते हुए कहा है कि जो उन्नीस सौ चौरासी के दंगा पीड़ितों को न्याय नहीं दिला पाए वो देश के गरीबों को क्या न्याय दिलाएंगे। जिन लोगों पर अत्याचार और अन्याय हुआ है उनको तो न्याय दिला पाए, वो क्या देश के गरीब को न्याय देंगे। राहुल पर हमलावर होते हुए उन्होंने कहा है कि इसकी पीड़ित गरीबी हटाओ की बात करती रही है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारत को जल्द ही मिल सकता है पहला एप्पल स्टोर। जी हाँ दोस्तों, अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनी एप्पल भारत में पहला एप्पल स्टोर खोलने की तैयारी में है। कंपनी ने पहले अपने रिटेल स्टोर के लिए कुछ लोकेशन सॉफ्ट कर लिए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक एप्पल ने रिटेल स्टोर के लिए मुंबई को भी शॉर्टलिस्ट किया है। अगले हफ्ते इसका कंपनी यह फाइनली करेगा कि भारत में ऐप स्टोर खुलेगा या नहीं। जी हाँ दोस्तों, एप्पल कुछ समय पहले से ही भारत के एप्पल स्टोर लाने की तैयारी कर रहा है, लेकिन अब तक कुछ फाइनल नहीं हो सका है। हालांकि भारतीय स्मार्टफोन मार्केट में एप्पल का मार्केटिंग शेयर काफी कम है और आईफोन की बिक्री भी गिर चुकी है। हालांकि एप्पल भारत को कंफ्यूज के लिहाजे से अपना बड़ा बाजार मानता है और एप्पल रिटेल स्टोर लाकर के कम से कम एप्पल ये साबित करना चाहता है कि प्रीमियम स्मार्टफोन एक्सचेंज में यह कंपनी को मात देकर के दूसरी कंपनियों के साथ आसान नहीं होगा। हाल ही में भारत में एप्पल ने अपने कुछ स्मार्टफोन भी असेंबल करने शुरू कर दिए हैं। टिम कुक ने हाल ही में अर्निंग रिपोर्ट में कहा है कि भारत लॉन्ग टर्म के लिए एप्पल के लिए महत्वपूर्ण बाजार है। उन्होंने कहा है कि शॉर्ट टर्म के लिए एक चैलेंज की तरह है, लेकिन हम काफी चीजों लर्न कर रहे हैं।
यह हमारी पूरी तैयारी के साथ हम एक साथ आएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दिल्ली के स्कूलों की दशा सुधर गई। बीजेपी नेता ने मुख्यमंत्री केजरीवाल से पूछा, कितने मंत्रियों और विधायकों के बेटे पढ़ते हैं स्कूल में। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की ओर से शिक्षा क्षेत्र में उठाए गए कदमों की चर्चा होती है। कई मौके पर आप नेता की तस्वीर के जरिए स्कूली दशा को सुधारने का दावा करते हैं। आम आदमी पार्टी सरकार न केवल नए स्कूल खोलने के साथ पुराने स्कूलों की सूरत संवारने की दिशा में खुद को लगातार सक्रिय बताती है, बल्कि यह भी दावा करती है कि अब प्राइवेट स्कूलों के बच्चे भी सरकारी में दाखिला लेने लगे हैं। ऐसे में बीजेपी नेता अश्विनी उपाध्याय ने इस दावे पर सवाल खड़ा किया, अगर ऐसा है तो सीएम मनीष सिसोदिया अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में क्यों पढ़ाते हैं? अगर सचमुच दशा सुधर गई है तो दिल्ली सरकार के मंत्री और विधायक अपने बच्चों को दाखिला क्यों नहीं कराते? जी हां दोस्तों, दिल्ली सरकार के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा महज देखने वाले मनीष सिसोदिया के रो, रोहिणी के खुले एक स्कूल की तस्वीर को ट्वीट करके कहा है कि यहाँ पंचानवे फीसदी छात्र प्राइवेट स्कूलों से आकर के दाखिला लिए हैं। इस ट्वीट को करते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने कहा है कि दिल्ली के इतिहास में पहली बार लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से निकाल करके सरकारी स्कूल में भर्ती करा रहे हैं। दूसरी पार्टी 15-15 साल तक राज करने के बाद भी अन्य राज्यों में यह नहीं करा पाई। आम आदमी पार्टी महज तीन साल में यह करा दी। जी हां दोस्तों, इस पर बीजेपी नेता अश्विनी उपाध्याय ने जवाब दिया और ट्वीट करके कहा है कि सर जी, दिल्ली सरकार के अधीन मात्र पांच ऐसे स्कूल का नाम बताइए जहां आम आदमी पार्टी और मंत्रियों के बच्चे पढ़ते हैं। अर्थात मात्र पांच विधायकों का नाम बताएं जिसके बच्चे दिल्ली के सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं। अन्यथा आप झूठ, पाखंड और दिखावे की राजनीति बंद करिए। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, गोवा के समुद्र में दिखा भारत की ताकत का नमूना। तस्वीर देख करके चीन और पाकिस्तान के पसीने छूटे। जी हाँ दोस्तों, भारतीय नौसेना ने बताया है कि संयुक्त युद्धाभ्यास में भाग लेने के लिए गोवा बंदरगाह से फ्रांस के विमान वाहक पोत समुद्र में उतरे। 8 मई को सुबह दोनों नौसेना ने एयरक्राफ्ट के समुद्र में दूर दूर तक दुश्मन के किसी निशान की तलाश की। इसके बाद एक सबमरीन ने समुद्र के अंदर दूर तक दुश्मन के जहाजों के सुरंग ढूंढे। पहले चरण में बंदरगाह पर अभ्यास हुआ, उसके बाद समुद्र युद्धाभ्यास में अपनी शक्ति का प्रदर्शन करने के लिए दोनों नौसेना के युद्ध पोत और पनडुब्बियां सागर में उतर गई। फ्रांस की तरफ से विमान वाहक पोत Charles de Gaulle, F N पोत क्रोवे, लाटच ग्रेविले, फारविल और टैंकर मरने के साथ ही एफ एन पनडुब्बी भारतीय नौसेना के साथ युद्धाभ्यास में हिस्सा ले रही है।
भारतीय एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रमादित्य से उड़े मिग 29 फाइटर एयरक्राफ्ट ने French aircraft carrier Charles de Gaulle ने उड़े रफाल फाइटर जेट्स के साथ मिलकर के पीजन आइलैंड पर जबरदस्त बमबारी की। इस दौरान समुद्र के अंदर की टैंकरों के जहाज से ईंधन लिया गया और यह लगातार कार्रवाई जारी है। आपको बता दें कि शाम को समय दोनों भारतीय नौसेना और फ्रेंच नौसेना ने अपनी अपनी फायरिंग के जौहर दिखाए। हवा में लॉन्च किए गए एक टैंकर बंसी पर दोनों नौसेना के जहाजों ने अपनी पोतों और मशीन गन से फायरिंग की। इस अभ्यास से फ्रेंच नौसेना का aircraft carrier Charles de Gaulle और भारतीय नौसेना का एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रमादित्य भाग ले रहे हैं। फ्रेंच नौसेना की यूनियन मरीन और भारत की सिमुमार क्लास सबमरीन संकुल के अलावा दोनों देशों के ड्रिगस्टार और फ्रिगेट्स भी अभ्यास में शामिल है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, चुपचाप कमल छाप के नारे के साथ पश्चिम बंगाल में बड़ी बढ़त का दावा कर रही है बीजेपी। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी बड़ी जीत का दावा कर रही है। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव राम माधव के माने तो पार्टी को पश्चिम बंगाल में बड़ी बढ़त सुनिश्चित है। उन्होंने ट्विटर हैंडल से ट्वीट करके कहा है कि एक दिन के लिए कोलकाता में था। भारतीय जनता पार्टी की जीत और प्रधानमंत्री मोदी को स्पष्ट तौर पर चाहने वाली जनता के रास्तों में सिर्फ एक डर और धमकी है, जिसे ममता और उसके गुंडों ने फैलाने की कोशिश की है, लेकिन साफ है कि जनता डर को पीछे छोड़ करके वोट कर रही है। नारा है चुपचाप कमल छाप। जी हां दोस्तों, भाजपा को बड़ी बढ़त सुनिश्चित है। पश्चिम बंगाल में कुल 42 लोकसभा सीटें हैं और 2014 में लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ दो सीटें ही मिली थी, लेकिन पिछले पांच वर्षों के दौरान पार्टी ने पश्चिम बंगाल में अपना संगठन मजबूत किया है और कांग्रेस और वाम दलों को छोड़कर के दूसरे नंबर की पार्टी बनती नजर आ रही है। इस बार के लोकसभा चुनाव में पांच चुनाव के मतदान हो चुके हैं और पश्चिम बंगाल में 80 फीसदी से ज्यादा वोटिंग हुई है और भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद है कि उसके पक्ष में ही मतदान हो रहा है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, रैली में नवजोत सिंह सिद्धू की तरफ फेंकी चप्पल, लगे मोदी मोदी के नारे। जी हां दोस्तों, कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू अपनी रैलियों में लगातार प्रधानमंत्री मोदी पर अटैक कर रहे हैं, लेकिन हरियाणा के रोहतक में रैली में उनका यह दाव उल्टा ही पड़ गया। सिद्धू के भाषण के दौरान लोगों ने मोदी मोदी के नारे लगाने लगे। सिद्धू यहां पर कांग्रेस उम्मीदवार दीपेंद्र हुड्डा का प्रचार करने पहुंचे थे। इसी दौरान एक महिला ने उनके ऊपर चप्पल फेंक दिया। यह चप्पल मंच पर जाकर के गिरा। इसके बाद पुलिस ने महिलाओं को हिरासत में ले लिया है और उससे पूछ रही है। जब महिला से पूछा गया तो महिला ने कहा है कि सिद्धू की दाल बीजेपी में नहीं गली तो वह कांग्रेस में आ गया। पहले वह सोनिया और मनमोहन की बुराई करते थे और अब मोदी की बुराई करने लगे हैं।
इसके बाद जब सिद्धू कार्यक्रम से वापस जाने लगे तो कुछ लोगों ने उन्हें काले झंडे भी दिखाए और मोदी मोदी के नारे भी लगाए। इसे लेकर के कांग्रेस कार्यकर्ता और झंडा दिखाने वाले आमने सामने आ गए। टकराव की स्थिति में देख पुलिस हरकत में आ गई और स्थिति को नियंत्रण में ले लिया। आपको बता दें कि इससे पहले सिद्धू ने रोहतक शहर में विभिन्न हिस्सों में रोड शो किया और सभाओं को संबोधित किया। इस दौरान उसके अपने जुमलों से प्रधानमंत्री मोदी और भाजपा पर जमकर हमले किए। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अखिलेश यादव बोले, मैं मायावती को प्रधानमंत्री बनाने के लिए कर रहा हूं मेहनत, वह मुझे यूपी का सीएम बनाएगी। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के दो दशक बाद साथ आए समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के गठबंधन के नेता अखिलेश यादव ने कहा है कि मायावती को प्रधानमंत्री बनाने के लिए मेहनत कर रहा हूं। अंग्रेजी अखबार मुंबई मिरर के एक इंटरव्यू में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा है कि यह गठबंधन हमारी मजबूती नहीं है, बल्कि हम इस संकल्प के साथ एक हुए हैं। प्रधानमंत्री मोदी को हटाना है। अखिलेश यादव ने दावा किया है कि सिर्फ उनका गठबंधन भारत को बीजेपी से बचा सकता है। उन्होंने कहा है कि यूपी की राजधानी से लखनऊ से रॉबर्टगंज का उनका कार्यकर्ता एक है। साथ ही विधानसभा चुनाव के सवाल पर अखिलेश यादव ने कहा है कि क्यों नहीं लड़ेंगे, मैं यूपी का सीएम बनना चाहता हूं। मैं मायावती को प्रधानमंत्री बनाने में सहयोग कर रहा हूं और वह मुझे यूपी का सीएम बनाएगी। यह आपकी समझ और वादा है।